चौदह मई की ईश्वर में आपका स्वागत है। परमात्मा ज्ञान सूर्य, ज्ञान चंद्रमा, परमात्मा हो गए ज्ञान सूर्य और ब्रह्मा बाबा हो गए ज्ञान चंद्रमा के साथ साथी बन रात को दिन बनाने वाले रूहानी ज्ञान सितारे बाबा, और हम हो गए सितारे। तो जैसे वह सितारे रात में प्रकट होते हैं, ऐसे आप रूहानी ज्ञान सितारे, परमात्मा हमें रूहानी ज्ञान सितारे बोल रहे हैं और वो भी ज्ञान सितारे, ना कि रात के चमचमाते हुए सितारे। चमकते हुए सितारे भी ब्रह्मा की रात में प्रकट होते हो। ब्रह्मा की रात हो गई कलयुग के अंत में हम चमचमाना शुरू करते हैं, क्योंकि हमें प्रकाश देने वाला सूर्य होता है। सूर्य कौन है? शिव बाबा। इसलिए कई जगह पर डिवोशन में सूर्य को ही भगवान मान लिया या देवता मान लिया, लेकिन एक्चुअली सूर्य हो गए परम पिता परमात्मा, जो कि प्रकाश दे रहे हैं हमें, मेन सोर्स ऑफ नॉलेज। और फिर ब्रह्मा बाबा को मिलती है नॉलेज नेक्स्ट, वो हो गए चंद्रमा। तो सूर्य से चंद्रमा को मिली, तो ज्ञान चंद्रमा, तो ज्ञान सूर्य, शिव बाबा, भगवान, गॉड, और फिर ब्रह्मा, एडम, फर्स्ट क्रिएशन, उनसे सूर्य से लाइट मिली चंद्रमा को, चंद्रमा से लाइट मिली हम सब सितारों को। मीन्स हमें light means knowledge, peace, purity, happiness ये मिला है ना, क्योंकि हमने ब्रह्मा के मुख द्वारा ज्ञान सुना, तो इसलिए हम ब्रह्मा कुमार कुमारी सितारे हो गए। वे सितारे रात को दिन नहीं बनाते, लेकिन आप ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा के साथ, आप लेकिन आप ज्ञान सूर्य ज्ञान चंद्रमा के साथ साथ ही बन रात को दिन बनाते हो। हम चंद्रमा, ज्ञान सूर्य, ज्ञान चंद्रमा के साथ में हम सिर्फ सितारे हैं, हम मिलकर के क्या करते हैं, हम प्रकाश फैलाते हैं सारी दुनिया में। वे आकाश के सितारे हैं, आप धरती के सितारे हो। परमात्मा कंपेयर कर रहे हैं, और भक्ति में ये तो है, परमात्मा को सितारों से, सूर्य से कंपेयर कर दिया है, लेकिन एक्चुअल मीनिंग अभी है। वे प्रकृति की सत्ता है, आप परमात्मा सितारे हो। जैसे प्रकृति के तारामंडल में अनेक प्रकार के सितारे चमकते हुए दिखाई देते हैं, ऐसे आप परमात्मा तारामंडल में चमकते हुए रूहानी सितारे हो। omshanti.